Jai mata di आप सभी लोगों को। मेरे YouTube channel Maa Adishakti meditation kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक मैं जो भी आपको बताने वाला हूँ, ये सिर्फ आपके नॉलेज पर्पस के लिए है और आपको एक मोटिवेशन देने के लिए है। तो आज का हमारा टॉपिक है कि मरने के बाद, यानी कि जब आपकी मृत्यु हो जाती है, आप अपने शरीर को छोड़ते हैं, तो आप कहाँ जाने वाले हैं, आपके साथ क्या होने वाला है अगर आप जाप करते हैं। साथ ही में छोटा मोटा उनके लिए भी डिस्कशन कर लेंगे जिनके कर्म बहुत बेकार रहे और जिन्होंने कोई भी पूजा पाठ नहीं करी। देखो, सबसे पहली बात तो मैं आपका एक छोटा सा डाउट क्लियर करना चाहूंगा, बट उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही में कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। छोटा सा डाउट ये है, काफ़ी लोग अब आर्ग्यूमेंट करेंगे या फिर बोलेंगे कि क्या हम पूजा नहीं करते तो क्या हमारी मुक्ति नहीं होगी, हमें मोक्ष प्राप्त नहीं होगा, क्यों सिर्फ पूजा पाठ करने वाले लोगों को ही ऐसा मिलेगा या ऐसा होगा उनके साथ। ये सोचना अगर आपकी सोच में है, अगर ये विचार, ये थिंकिंग आपकी है तो आप गलत सोचते हो। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि अगर आपने जीवन में कभी भी नाम नहीं जपा, कभी भी माला नहीं जपी या भगवान के गीत नहीं गाए तो आपको मुक्ति नहीं मिलेगी। लेकिन क्योंकि आप कलयुग में हैं, आप कलयुग के प्रभाव में हैं और आपने अनेकों पाप किए हैं, इसी वजह से आपकी मुक्ति नहीं होगी, ना कि इस वजह से कि आपने भगवान का नाम नहीं लिया। भगवान ने या फिर ईश्वर ने या फिर उस एनर्जी ने कभी भी ये बात नहीं बोली है कि आप मेरा नाम नहीं लोगे तो आपको मुक्ति नहीं मिलेगी। लेकिन उनका नाम लेने से क्या होता है कि आपको मुक्ति मिलती है, उसका कारण अलग है। ईश्वर का नाम लेने से आपकी मुक्ति होती है ये बात सही नहीं है। ईश्वर का नाम लेने से आप जो पाप कर रहे हो, जो आपने पाप कर्म किए हैं, गलत काम किए हैं, गलत सोच रखी है, गलत नजरें रखी हैं, वो सारी चीजें आपकी बुक ऑफ रिकॉर्ड जहां पे ये सारी चीजें लिखी जाती है उसे काटा जाता है वहां से। भगवान का नाम लेने से या फिर किसी भी अच्छे कर्म करने से उन बुरे कर्मों को काटा जाएगा, इसी वजह से आपकी मुक्ति हो पाएगी। काफी लोग आर्ग्यूमेंट करेंगे, बहुत लोग बोलेंगे कि क्यों भगवान का नाम अगर हम नहीं ले रहे हैं तो क्या हमारी मुक्ति नहीं होगी, हम तो आपके ईश्वर को नहीं, हम तो आ, किसी और भगवान को मानते हैं, हम एथिस्ट हैं, हम किसी गॉड में बिलीव नहीं करते, या फिर हम क्रिश्चियंस हैं या फिर और कोई कम्युनिटी के हैं, तो क्या हमारी मुक्ति नहीं होगी? ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आपके कर्म एकदम साफ हैं, एकदम अच्छे हैं, तो आपकी मुक्ति होगी, क्यों नहीं होगी। लेकिन क्योंकि ये कलयुग है, यहाँ पे आपने एक चींटी को तो मारा ही होगा या मच्छर को तो मारा ही होगा या फिर और पाप तो किए ही होंगे, आपके मन में लालच तो होगा ही, क्रोध आपको आता ही होगा, काम वासना आप में होगी, तो क्यों आपकी मुक्ति होगी?
इन सब चीज़ों से दूर जाने के लिए या फिर जो आपने गलत चीज़ें करी हैं उनको हटाने के लिए हम भगवान की शरण में जाते हैं, उनके नाम को जपते हैं, ताकि भगवान हमारे उन कर्मों को जो हमसे जाने अनजाने में हुए हैं या फिर जानकर भी हुए हैं, उन सारे कर्मों को हटा सके और हमारी गति करा सके। ये बात मैं आप सबको सबसे पहले क्लियर करना चाहता था, तो मैंने यह बात आपको क्लियर कर दी। I hope अगर आप समझ पा रहे हो तो वीडियो को लाइक कर देना, बाकी हम आगे चलते हैं धीरे धीरे। दूसरी बात मैं आपसे बात करूंगा कि अब बॉडी छोड़ने के बाद क्या होने वाला है आपके साथ अगर आप नाम जपते हो। देखो, कुंडलिनी से आप वाकिफ हैं सबके सब। कुंडलिनी शक्ति क्या होती है you guys already know, right? Kundalini के सेवन चक्रास होते हैं। आप में से कोई अभी थर्ड चक्रा पे होगा, कोई फोर्थ, कोई फिफ्थ, कोई सिक्स्थ, और काफी लोग ऐसे होंगे जो अभी मूलाधार पर ही होंगे, यानी कि फर्स्ट रूट चक्रा पे ही होंगे, अभी अभी उन्होंने स्टार्ट किया है। जिस जिस चक्र पर आप अपने अंतिम समय पर होंगे, आप उसी चक्र से ही बॉडी से बाहर निकलेंगे। लेकिन असलियत में ना मैं आपको बताऊं तो मोक्ष, यानी कि मोक्ष का मतलब है मुक्ति, डायरेक्ट मुक्ति का मतलब है कि सीधा परमात्मा में विलीन हो जाना, आत्मा का परमात्मा से मिलन, वो सिर्फ उन्हीं को प्राप्त होता है जो अपने सहस्त्रार चक्र से, यानी कि सातवां सेवेंथ चक्र से बाहर निकलेंगे। सेवेंथ चक्र से बाहर निकलना is not an easy task. आप में से काफी लोग हैं जो दिव्य दृष्टि खोलना चाहते हैं, थर्ड आई खोलना चाहते हैं, वो भी कोई आसान चीज नहीं है, मेहनत चाहिए। सेम ऐसे ही आपको ध्यान को बहुत आगे लेके जाना पड़ेगा अपने सहस्त्रार से निकलने के लिए, राइट? जाप, ध्यान, इन चीजों में बहुत ज्यादा आपको ध्यान देना पड़ता है। हालांकि अगर आप इसी एज से प्रैक्टिस करेंगे तो ऑब्वियसली आप उस एज तक पहुंचते पहुंचते डेफिनेटली पहुंच पाएंगे उस स्टेज पर, राइट? अगर आप मेहनत करोगे तो डेफिनेटली, राइट? अब हम बात करें कि जो आगे चक्र से निकलेंगे या मणिपुरा से निकलेंगे उनके साथ क्या क्या वो भी भटकने वाले? नहीं, ऐसा नहीं है। बहुत सारे लोग हैं पृथ्वी लोक के अलावा, मृत्यु लोक के अलावा, वहां आपका जन्म हो सकता है, राइट? तो ये एक अच्छी ही बात है, इसको हम पॉजिटिव में लेंगे। अगर आप तीसरे चक्र से निकल रहे हैं, चौथे चक्र से निकल रहे हैं, पांचवें या छठे चक्र से निकल रहे हैं। नाउ ये गलत बात उनके लिए होगा जिनकी कुंडलिनी बिल्कुल डाउन है, पूजा पाठ नहीं किया है। अब फिर से वही बात है, पूजा पाठ नहीं किया तो क्या मुक्ति नहीं? देखो, पूजा पाठ नहीं किया लेकिन पाप किए हैं। क्या आप बिल्कुल सात्विक रह के जीवन बिता रहे थे, किसी भी इंसान को कभी भी अच्छा नहीं बोला, आप सॉरी बुरा नहीं बोला क्या किसी को भी? आपके मुंह से बुरे शब्द निकले ही होंगे, हीन भावना आई होगी, है ना, घमंड होगा हर किसी इंसान के अंदर। मैं अपनी भी बात करूंगा, हर किसी इंसान की हम बात कर रहे हैं, including me, including my family members, your family members, सबके साथ ही ऐसा होता है, राइट? सबके अंदर काम, क्रोध, ये सारी वासनाएं हैं ऑलरेडी। ईर्ष्या, जेलसी जिसे हम बोलेंगे, मैं हर टर्म्स यूज करता हूँ क्योंकि मेरी ऑडियंस हर उसके हिसाब से है, तो इसी वजह से। तो आप समझोगे बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज है।
ये सब इतना आसान नहीं है समझना, राइट? काफ़ी लोगों के मिथ थे ये जो मैंने आज क्लियर किया कि भगवान को आप आरती कर रहे हो, पूजा कर रहे हो, नाम जप रहे हो तो मुक्ति है, वरना मुक्ति नहीं है। नहीं, ऐसा नहीं है। आप अपने कर्म अच्छे करिए, क्योंकि वो एनर्जी तो आपको देख ही रही है ना। तो आप अपने कर्म अच्छे रखिए ऑलरेडी, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। आपका ऑरा भी साफ ऑलरेडी रहेगा अगर आपके कर्म अच्छे होंगे तो। भगवान हमारा ऑरा बना के देते हैं बचपन में, हम लोग उसे खराब करते हैं। हम लोग धीरे धीरे गलत चीजें बोलना, गुस्सा जाना, ये सारी चीजें, सारी भावनाओं के साथ हम अपने ऑरा को खराब करते हैं। वो हमें ऑरा हमेशा बना के देते आ रहे हैं और हमेशा बना के देंगे। हम लोग हैं उसे खराब करने वाले। हम लोगों ने इस पूरी पृथ्वी के बैलेंस को खराब किया और किसी ने नहीं। तो इन चीज़ों को समझना बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। बहुत ही डिफरेंट टॉपिक पे आज हमने बात करी है। होप आपको समझ में आया होगा, क्योंकि हमारी ऑडियंस को, मतलब मेरी फैमिली को मुझे हर चीज़ समझानी है, बतानी। साथ ही मैं एक बात मैं बोलना चाहूँगा लास्ट में कि आपसे हाथ जोड़ के सॉरी एंड माफ़ी मांगना चाहूँगा कि मैं चैनल पे जो कमेंट्स आ रहे हैं अभी फ़िलहाल के लिए मैं उन्हें नहीं रिप्लाई दे पा रहा हूँ, ना ही व्हाट्सएप पे, क्योंकि थोड़ा सा मैं बिजी चल रहा हूँ ये दो चार दिन। उसके बाद डेफिनेटली मैं फटाफट से सब लोगों को रिप्लाई दूंगा, साथ ही मैं कमेंट सेक्शन में भी आप लोगों को बताऊंगा। And I am very sorry कि मैं नहीं दे पा रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा बिजी हूँ, प्लीज़ आप लोग समझिए, थोड़ा सा पर्सनल रीजंस हैं, बट डेफिनेटली मैं आप लोगों को जल्दी रिप्लाई करूंगा। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। Jai mata di आप सभी लोगों को, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai mata di, हर हर महादेव, राधे राधे, जय श्री राम आप सभी को।